आज की इस वीडियो में मैं आपको सुर्जमुकी के बीच को खाने के बारे बताऊंगा आप कैसे सुर्जमुकी के बीच का सेवन कर सकते हैं उसके आरे बताऊंगा ताकि आपको बेहतर पर ना मिल सके आप सोजमुकी के बीच को भून ले फिर भूने हुए बीच को मिक्सी में पीस ले फिर उस पीसे हुए चूर्ण को आप चही में डाल कर खा सकते हैं इसके अलावा भूने हुए सोजमुकी के बीच को आप आटा में मिला कर रोटी या पराठा बना कर खा सकते हैं आप चाहे तो इससे सेंड़्विच या पास्ता में डाल कर भी खा सकता है। आपको उमारी जानकारी कैसी लग गया मैं कॉमेंट करके जरू होता है। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में आप खुश रहे अपनी स्याथ का ख्याल लगे। दो दोटा दोट